हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Online Classes 2.0 में। मैं अभिनिका। आज हम वैदिक संस्कृति के सेट फोर को सॉल्व करेंगे। अभी तक हम वैदिक संस्कृति से रिलेटेड तीन सेट के क्वेश्चंस को सॉल्व कर चुके हैं, तो स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो को। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, ऋग्वेद के किन छह मंडलों को वंश मंडल या गोत्र मंडल कहा जाता है? दूसरे मंडल से सातवें मंडल तक, एक मंडल से छह मंडल तक, तीसरे मंडल से आठवें या चौथे से नौवें। तो मैं आपको बता दूं, दूसरे मंडल से सातवें मंडल तक जो मंडल है उसको हम वंश मंडल या गोत्र मंडल कहते हैं। तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो हमारा ए हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, किस वेद में जादुई माया और वशीकरण का वर्णन किया गया है? यानी कि इंग्लिश में बोले तो मैजिकल चार्म्स एंड स्पेल्स। ठीक है, ऋग्वेद, यजुर यजुर्वेद, सामवेद या अर्थवेद। तो मैं आपको बता दूं, ये वशीकरण और जादुई चीज़ें जो दे रखी हैं ये हमारा जो है अर्थवेद के अंदर दे रखी हैं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो अर्थवेद हो जाएगा, डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्य शब्द इंगित करता है, किसे इंगित करता है? क्या नृजाति समूह को करता है, यायावरी जन को, भाषा समूह को या श्रेष्ठ वंश को? मैंने आपको पहले भी बोला है, आर्य अपने आप को श्रेष्ठ बताते थे, वो एक वंश था, इसलिए इसका जो राइट आंसर है ये डी, श्रेष्ठ वंश को इंगित करता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋग्वेद में कुल कितने मंडल हैं? सात, आठ, नौ, दस। तो ऋग्वेद के जो टोटल मंडल हैं वो दस हैं। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है वो हमारा डी हो जाएगा। आर्य भारत में संभवतः आए थे, वो मतलब किस टाइम पीरियड पर कहाँ से आए ये पूछा गया है, कहाँ से आए? यूरोप से, मध्य एशिया से, पूर्वी एशिया से या अन्य क्षेत्रों से। तो मैं आपको बता दूं, जो आर्य भारत में उस टाइम पर आए वो मध्य एशिया से आए थे। तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो इसका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, कौन सा वेद गद्य रूप में भी रचित है? मतलब गद्य रूप में कौन सा है? ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद या अर्थवेद? याद रखिएगा, गद्य वेद में जो है वो यजुर्वेद दे रखा है। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है वो हमारा बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सभा और समिति प्रजापति की दो पुत्रियां थी का उल्लेख किस वेद से मिलता है? ऑप्शन दे रखे हैं, ऋग्वेद में, यजुर्वेद में, सामवेद में या अर्थवेद में। याद रखिएगा, सभा और समिति प्रजापति की जो दो पुत्रियां हैं इसके बारे में जो है अर्थवेद में दे रखा है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हमारा डी हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, ऋग्वैदिक युग की प्राचीनतम संस्था कौन सी थी? सभा और समिति जो हमारा दे रखा है ये अर्थवेद में दे रखा है, लेकिन ऋग्वेद की पुरानी संस्था पूछिए प्राचीनतम, तो या तो वो परिषद होगी या विदत होगी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हमारा सी विदत हो जाएगा, ठीक है। जो प्राचीनतम संस्था है ऋग्वैदिक युग की वो विदत है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ब्राह्मण ग्रंथों में सर्वाधिक प्राचीन कौन है? ऐतरेय ब्राह्मण, शतपथ ब्राह्मण, गोपथ ब्राह्मण या पंचविश ब्राह्मण। मैं आपको बता दूं, सबसे पहले ऋग्वेद आया था, ठीक है। सबसे पहले वेदों की रचना हुई जिसमें सबसे पुराना वेद ऋग्वेद माना जाता है। उसके बाद बाकी के आए, जैसे कि हमारा यजुर्वेद आया, देन सामवेद आया, लेकिन यजुर्वेद से भी पहले एक ब्राह्मण ग्रंथ आया था और जिसका नाम है शतपथ ब्राह्मण। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो शतपथ ब्राह्मण। कभी अगर एक सीरीज पूछी जाए तो सबसे पहले ऋग्वेद आता है, देन उसके बाद शतपथ ब्राह्मण आता है और उसके बाद हमारा यजुर्वेद आता है। तो इसका राइट आंसर हमारा बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, गोत्र व्यवस्था प्रचलन में कब आई? ऋग्वैदिक काल में, उत्तर वैदिक काल में, महाकाव्य काल में या सूत्र काल में? याद रखें स्टार्टिंग में नहीं थी Vedic Period के, लेकिन ये उत्तर वैदिक काल में व्यवस्था प्रचलित हुई। तो इसका जो राइट आंसर है वो हमारा बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैदिक युग में यव कहा जाता था, उस उस टाइम पे किस चीज को यव कहते थे? गेहूं को, जौ को, चावल को या इनमें से कोई नहीं? तो इसका जो राइट आंसर है उस टाइम पे जौ को यव कहा जाता था। ओके, तो इसका जो राइट आंसर है वो हमारा बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्रीहि शब्द किसके लिए प्रयुक्त होता था? चावल, गेहूं, जौ, कपास। जो व्रीहि शब्द है वो चावल के लिए यूज होता था, तो इसका राइट आंसर जो है वो हमारा ए हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दे रखा है, अथर्व का अर्थ क्या है? देखो अथर्ववेद जो है ये हमारा पूरा जादू टोना पे है, तो इसका जो राइट आंसर है ये हमारा पवित्र जादू, ठीक है, इसका राइट आंसर हमारा ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, सूची एक को सूची दो में सम्मिलित कीजिए। ए में दे रखा है शिक्षा, बी में दे रखा है कल्पसूत्र, सी निरुक्त, डी छंद। दूसरी जो सूची दे रखी है उसमें हमारा ध्वनि शास्त्र, दूसरा कर्मकांड, शब्द व्युत्पत्ति शास्त्र या फिर भाषा शास्त्र या छंद शास्त्र। देखिए शिक्षा जो है वो शिक्षा में इसको सम्मिलित करेंगे तो शिक्षा का मतलब ध्वनि शास्त्र से होता है, याद रखिएगा। कल्प सूत्र मतलब कर्मकांड, कल्प सूत्र का मतलब होता है हम जितने भी कर्मकांड करते हैं, तो इसका इससे रिलेटेड है। निरुक्त क्या होते हैं? शब्द होते हैं या भाषा शास्त्र को हम वो कहते हैं, और छंद, छंद शास्त्र को कहते हैं। तो ये यहाँ पे सीधे हो जाएंगे, ए का वन, बी का टू, सी का थ्री एंड डी का फोर। तो इसका राइट आंसर जो है ए हो जाएगा। ओके, प्राचीनतम व्याकरण अष्टाध्यायी के रचनाकार हैं कौन है? गौतम, कपिल, पतंजलि या पद्मिनी। देखिए पतंजलि जो थे योग गुरु थे, है ना।
कपिल और गौतम, मैंने आपको कुछ कुछ बताया था कि गौतम जो थे उन्होंने न्याय की बात करी थी। यहाँ पे मैं आपको बता दूं जो पद्मिनी है ना, वही जो है सबसे पहले पद्मिनी जी ने अष्टाध्यायी व्याकरण, मतलब कि ये जो है हमारी संस्कृत व्याकरण जिसका नाम क्या है अष्टाध्यायी, इसकी रचनाकार की थी सबसे पहले, मतलब इंट्रोड्यूस ही संस्कृत व्याकरण को पद्मिनी जी ने किया था। तो ये जो अष्टाध्यायी है ये संस्कृत व्याकरण के ऊपर ही है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है वो हमारा क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी स्मृति प्राचीनतम है? मनु, या, याज्ञवल्क्य, नारद या पाराशर? सबसे पुरानी जो स्मृति है वो हमारी मनु स्मृति है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हमारा ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदि काव्य की संज्ञा किसे दी गई? रामायण को, महाभारत को, गीता को, भागवत पुराण को। तो जो आदि काव्य वो हम रामायण को कहते हैं, तो इसका जो राइट आंसर है वो हमारा ए है। ओके, अब जिस तरह मैंने आपको सबसे पहली स्मृति बताई मनु स्मृति, वेद बताया ऋग्वेद, ब्राह्मण बताया शतपथ ब्राह्मण, इसी तरह पूछा गया है प्राचीनतम पुराण कौन सा है? मत्स्य पुराण, भागवत पुराण, विष्णु पुराण या वायु पुराण। तो याद रखिएगा सबसे पुराना पुराण है मत्स्य पुराण। ओके, और आज का अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो please like share and comment करें। और अभी तक आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी ज़रूर हिट करें ताकि आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you so much.